Hello and welcome to C S E C S E civil site engineer. Guys, आज इस वीडियो में Basic_civil Engineering का Part-II डिस्कस करेंगे। Part-1 ऑलरेडी चैनल पे है, अगर आप लोग अभी तक वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर जाके विजिट कीजिए, मैं आई बटन पे उसका लिंक दे दूंगा। Let's get started. Now moving to our first question. First question क्या है? concrete का Site पे क्या-क्या टेस्ट होता है? तो देखिए, बेसिकली Site में concrete का दो तरह का टेस्ट होता है, एक है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट और एक है वर्केबिलिटी ऑफ concrete टेस्ट। जो कंप्रेसिव ऑफ स्ट्रेंथ है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट है, उसके अंदर Cubetest हो गया, और जो वर्केबिलिटी है उसके अंदर Slamtest हो गया। Slamtest का जो वैल्यू होता है वो 25 से लेके 150 तक होता है। 25 जो माना जाता है एकदम वेरी लो, और जो 150 है वो एकदम हाई। और जो, अ, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है उसका जो क्यूब है वो तो concrete के ग्रेडियंट के हिसाब से चलता है, M10, M15, 20, 30, 35 ऐसे। Now moving to our second question, which type of instrument we are used in construction site for levelling. तो लेवलिंग के लिए कौन सी इंस्ट्रूमेंट जो हम लोग Site पे रेगुलर यूज़ करते हैं? बेसिकली Site पे हम लोग डम्पी लेवल का यूज़ सबसे ज़्यादा करते हैं, और आप वाटर लेवल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो छोटा-मोटा construction काम के लिए, क्योंकि वाटर लेवल पाइप से भी लेवल होता है लेकिन उसमें एरर ज़्यादा आता है। अगर बड़ा construction हो गया एवं, ए, इवन प्रोफेशनल वर्क हो गया, इसके लिए आपको डम्पी लेवल का यूज़ ज़्यादा करना होगा। अब आता है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है? थर्ड क्वेश्चन है why we use steel in concrete. Concrete में स्टील क्यों यूज़ किया जाता है? तो बेसिकली concrete में स्टील क्यों यूज़ किया जाता है, उसका, ए, concrete का जो टेंसाइल फोर्स और कंप्रेसिव फोर्स होता है उसको रेजिस्ट करने के लिए स्टील दिया जाता है। Next question number 4। Question number 4 जो है initial and final setting time of concrete. Concrete का initial and final setting time क्या होता है? अब देखिए, इनिशियल सेटिंग टाइम जो है नॉट लेस देन 30 मिनट्स और फाइनल सेटिंग टाइम जो है वो, अ, 10 आवर्स, 10 टू 12 आवर्स। अब क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है? How to calculate weight of bar. आप एक बार और सरिया का वेट कैसे निकालते हैं?
तो देखिए, एक बार और सरिया का यूनिट वेट निक-, वेट निकालने से पहले उसका यूनिट वेट जानना आपका बहुत ज़रूरी है। अगर यूनिट वेट नहीं पता हुआ तो उसका वेट निकालना नहीं जा सकता है। तो यूनिट वेट निकालने के लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला है, वो क्या है, W equals to D square by one sixty two. इधर W हो गया weight of bar per metre और D जो है उसको बोलते हैं डाया ऑफ बार। सपोज कीजिए एक ट्वेल्व एम एम बार का आपको वेट निकालना है, तो कैसे निकाला सकता है? तो उसके लिए आपको जो पहले फॉर्मूला बोला था D square by one sixty two, तो वो फॉर्मूला इधर पुट कीजिए। डी का, डी की, डी की जगह आ गया ट्वेल्व एम एम बार, तो क्या होगा twelve M M square by one sixty two. अब जो रिजल्ट उसका आया उसको आप टोटल लेंथ ऑफ बार से मल्टीप्लाई कर, कर दीजिए। और टोटल लेंथ ऑफ बार क्या होता है, एक बारह एम एम बार का basically total length of bar, total length होता है ट्वेल्व मीटर। अगर जो रिजल्ट आया उसको ट्वेल्व मीटर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका वेट ऑफ बार आ जाएगा आसानी से। Now moving to question number six. Question number six क्या है, what are the minimum and maximum cover for beam, slab and footing and column. तो फर्स्ट हम लोग, आ, डिस्कस करते हैं column के लिए कितना कवर होता है। तो column के लिए जो कवर होता है वो मिनिमम थर्टी फाइव है और मैक्सिमम फोर्टी तक हम प्रोवाइड कर सकते हैं। सेकेंड नंबर पे आता है beam. Beam के लिए कवर हम लोग मिनिमम ट्वेंटी फाइव से लेके थर्टी तक मैक्सिमम हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी तरह slab के लिए मिनिमम फिफ्टीन, मैक्सिमम ट्वेंटी, ऐसे Footing के लिए फिफ्टी एम एम कवर देना ज़रूरी है। तो क्या हो गया, तो समरी column के लिए फोर्टी मैक्सिमम, beam के लिए थर्टी मैक्सिमम, slab के लिए ट्वेंटी मैक्सिमम और Footing के लिए fifty. Now moving to question number seven. Question number seven क्या है, density of cement, sand and aggregate. तो देखिए constructionsite पे डिफरेंट टाइप का मटेरियल यूज़ होता है, तो डिफरेंट मटेरियल यूज़ होता है उसका डिफरेंट, अ, डेंसिटी भी होता है। तो फर्स्ट हम लोग देखते हैं cement का डेंसिटी क्या होता है, मतलब फोर्टीन फोर जीरो, अ, के जी पर एम क्यू, ये होता है cement का डेंसिटी। नेक्स्ट आता है sand के ऊपर। Sand का जो, अ, डेंसिटी है वो डिफरेंट टाइप ऑफ sand का डिफरेंट टाइप ऑफ डेंसिटी होता है। डिफरेंट टाइप क्या मतलब, sand ज़्यादातर चार टाइप का होता है। एक है ड्राई sand, एक हो गया वेट sand, अ, दो हो गया, तीन हो गया लूज sand और चार हो गया पैक्ड sand. तो ड्राई sand के लिए फर्स्ट देखते हैं ड्राई sand की डेंसिटी क्या है। तो ड्राई sand का डेंसिटी है one six zero two K G per M cube. Next loose sand, loose sand का डेंसिटी है one four four two K G per M cube. Third आता है वेट sand. वेट sand का डेंसिटी है सत्रह सौ साठ से लेके दो हज़ार के जी पर एम क्यू।
अब आता है पैक्ड सैंड। पैक्ड सैंड का डेंसिटी है 2082 केजी पर एम क्यू। अब लास्ट में आता है aggregate. जो aggregate का जो डेंसिटी होता है 1502 केजी पर एम क्यू। ये हो गया aggregate का density. Moving to question number 8, what are the minimum propping period. Propping period minimum क्या होता है? तो इसके, इसको जानने से पहले आपको जानना ज़रूरी है कि प्रॉप क्या होता है, प्रॉप कहाँ लगाया जाता है constructionsite पे। तो प्रॉप है अगर फॉर्म, जैसे कि फॉर्म वर्क लगाया जाता है, फॉर्म वर्क के ऊपर कास्टिंग का जो लोड आता है, या फिर आप बोल सकते हो फॉर्म वर्क को सपोर्ट करने के लिए टेम्प्रोरी जो वर्टिकल सपोर्ट लगाया जाता है उसको ही बोलते हैं प्रॉप। ठीक है, तो ये प्रॉप का जो मिनिमम, अ, खोलने की टाइम है वो डिफरेंट लेंथ के हिसाब से डिफरेंट होता है। जैसे कि मानिए आप, अ, beam का हो गया, अगर beam का हो गया, जो beam है उसका जो अप टू 4.5 मीटर तक जगह लेंथ है जो beam का, उस beam के लिए आपका मिनिमम, अ, 14 डेज तक उसको रखना पड़ेगा। अगर उसके ज़्यादा beam हो गया आप ओवर 4.5 मीटर, तो इसके लिए आपको 21 डेज तक रखना पड़ेगा। ऐसे slab के लिए भी है, अप टू 4 मीटर स्पैन, अगर लॉन्गर स्पैन, अ, है उसका तो उसके लिए मिनिमम 7 डेज, और ओवर 4.5 मीटर इसके लिए 14 डेज तक आपको मिनिमम रखना पड़ेगा प्रॉप, प्रॉप को। इससे पहले आप उसको नहीं खोल सकते। तो next question, question number 9, what are the different type of load on structure. एक स्ट्रक्चर में कौन सी कौन सी टाइप का लोड आता है? तो कोई भी construction या, अ, स्ट्रक्चर पे बेसिकली 6 टाइप का लोड आता है, 6 प्रकार का लोड होता है। ये क्या है, एक हो गया डेड लोड, दो हो गया इम्पोज लोड, और इसको हम कह सकते हैं कि लाइव लोड, तीन हो गया विंड लोड, 4 हो गया अर्थक्वेक लोड, और 5 हो गया स्नो लोड, और लास्ट में जो आता है वो है स्पेशल लोड। और इसके बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है स्पेशल लोड में क्या-क्या आता है, क्या-क्या है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम इसके लिए एक अलग सा वीडियो बना देंगे आपके लिए। Now moving to our next question number 10, and part 2 में ये लास्ट क्वेश्चन है। तो लास्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। What are the minimum and maximum percentage of steel we used for beam and slab. Beam and slab के लिए मिनिमम और मैक्सिमम कितना परसेंटेज तक स्टील हम यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली परसेंटेज के हिसाब से अगर देखा जाए तो मिनिमम स्टील हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं 0.87% of the volume of concrete. मतलब concrete का जो वॉल्यूम है उसको उसका, अ, जो 0.87% तक हम लोग स्टील मिनिमम यूज़ करना है, और मैक्सिमम ये 4% तक होता है। लेकिन कभी-कभी ये 6% भी होता है, लेकिन ये रेयर केस में वो design के हिसाब से, अ, प्रोवाइड किया जाता है।
तो गाइज़ ये हो गया हम लोगों का दस क्वेश्चन। अगर ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और किस टॉपिक का आपको वीडियो चाहिए वो भी मेंशन कीजिए। मैं कोशिश करूँगा अगले वीडियो में उस टॉपिक को लेके एक वीडियो बनाने की। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. Please do like, share, comment and subscribe. Thank you so much.